Hello guys, welcome back. तो आज हम इसमें पढ़ेंगे अपनी जम्मू कश्मीर की Geography को कंटिन्यू करते हुए drainage system of Jammu and Kashmir, इसका पार्ट वन रहेगा, ठीक है। इसमें हम आज रिवर्स कंप्लीट करेंगे दोनों डिविजन्स की। उसके बाद अब इसका जो पार्ट टू होगा उसमें हम इंपॉर्टेंट लेक्स जो होंगी जम्मू डिवीजन में, कश्मीर डिवीजन में, वो हम पढ़ेंगे इसके सेकंड वाले पार्ट में। तो गाइज ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। तो गाइज हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे rivers of Jammu and Kashmir. तो आपको ये दिखाना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता था यहाँ पर कि ये हमारी गिलगिट है, ये Indus है, ये हमारी श्योक रिवर है, उसके बाद ये झेलम है, उसके बाद ये है हमारी कश्मीर की जो रिवर्स हैं, जिसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। थोड़ा इसको मैं जूम कर लेता हूँ। तो गाइस देख लीजिए, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर ये बांडीपुरा, कुपवाड़ा, गांदरबल, ठीक है, यहाँ पर ये हमारी झेलम निकलती है, ठीक है, ये हमारी चिनाब है, तो ये हमारा डोडा डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आ जाता है, ये हमारा किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट आ जाता है, ठीक है गाइस। तो ये देखो, ये आ गई पैंगोंग सो जो हमारी ब्रह्मपुत्रा रिवर है, ठीक है। तो ये थोड़ा मैप आपको दिखाना ज़रूरी हो जाता था। देखिए जो आप ये डॉट डॉट वाली लाइन देख रहे हैं तो ये हमारी रिवर्स हैं, ठीक है गाइस। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो गाइस ये है rivers of Jammu and Kashmir. तो गाइस बहुत सारी रिवर जो है यहाँ पे हाई माउंटेन से फ्लो करती हैं, ठीक है, जैसे कि झेलम हो गया, Ravi river हो गई, चिनाब हो गया, Indus हो गया, तावी रिवर्स हो गया, ये कुछ हिमालयन रिवर जो हैं हमारी यूटी की। उसके बाद जो रिवर जो हैं हमारे जम्मू एंड कश्मीर की, उनके उन्हें हमने इस वीडियो में दो रीजन में, यहाँ पर टू है, ठीक है, दो रीजन में यहाँ पे डिवाइड की है, जम्मू रीजन और रिवर्स ऑफ कश्मीर रीजन। तो हम देखते हैं rivers of Jammu region. Jammu region की रिवर में सबसे पहले हमारे पास चिनाब रिवर आ जाती है, ठीक है। तो याद रखना सबसे पहले जो चिनाब रिवर का ऋग्वैदिक नेम कह सकते हैं या इसे हम इसका एनिशेंट नेम कह सकते हैं, तो गाइज वो है आस्किनी, ठीक है। पहले पूछा जा चुका है, आपके एग्जाम में भी पूछे जाने की संभावना बनती है, ठीक है। अब ये रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है? जब मैंने आपको वो पढ़ाया था इंडियन Geography में, मैंने जब पढ़ाया था उस वक्त ही मैंने आपको बताया था कि चिनाब को हम चंद्रभागा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये निकलती है बारालाचा ला पास से, कहाँ पे? लाहौल एंड स्पीति रीजन में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में वहाँ पे निकलती है, ठीक है। तो ये वहाँ पे दो स्ट्रीम्स बहते हैं, दो झरने बहते हैं, चंद्रा और भागा, आगे ये दोनों मिलके बनाती हैं रिवर जिसे कहते हैं हम चंद्रभागा। तो मैंने आपसे कहा उसे हम कहते हैं चंद्रभागा। तो इसकी अगर टोटल लेंथ अगर हम देखें तो गाइस वो है 960 किलोमीटर लंबी है। तो ये 500 किलोमीटर जम्मू एंड कश्मीर में ये बहती है। उससे पीछे ये कहाँ बहती है? उससे पीछे बहती है ये हिमाचल प्रदेश में, ठीक है गाइस।
तो ये ईस्टर्न सेक्शन जो है हमारा, ये साउदर्न स्लोप जो है पीर पंजाल रेंज का, उसके ईस्टर्न सेक्शन में ये बहती है। तो ये जम्मू एंड कश्मीर में कहाँ पे एंटर हो जाती है? हमारी किश्तवाड़ में क्या है, किश्तवाड़ एरिया में एक जगह का नाम पाडर है। तो पाडर में जब ये वहाँ पर पहुँचती है तो वहाँ से जम्मू कश्मीर में ये एंटर हो जाती है, ठीक है। और ये डोडा, रामबन, रियासी, अखनूर डिस्ट्रिक्ट से होते हुए गुजरती है, ठीक है। ये जम्मू एंड कश्मीर को अखनूर डिस्ट्रिक्ट में छोड़ देती है और ये सियालकोट डिस्ट्रिक्ट जो है पाकिस्तान की वहाँ पे एंटर हो जाती है, ठीक है। और इसके ऊपर बहुत सारे प्रोजेक्ट भी बने हुए हैं, जैसे कि सलाल हो गया, डूल हस्ती हो गया, सवालकोट हो गया, बगलीहार प्रोजेक्ट हो गया, ठीक है। तो इस ये जो चिनाब रिवर है, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं चिनाब रिवर की, तो गाइज वो कौन सी हैं? एक है हमारे पास मियार नाला, ठीक है, Marusudar biggest right bank tributary इसकी है मारूसुदर, ठीक है, Tawi biggest left bank tributary इसकी है भोट नाला, ठीक है। उसके बाद ये है L I D R A R I, इसको आप अपनी उससे स्पेलिंग कर सकते हैं। इसको इसकी स्पेल मैं करूंगा, इसकी स्पेल मैं करूंगा लिडरारी, ठीक है, सोहल, ठीक है, उसके बाद थीरोट, ठीक है। ये सारी जो है ना, ये भोट नाला, ये पाडर में इससे इसमें मिल जाता है, पाडर मचेल में, ठीक है। लिडरारी सोहल एक जगह का नाम है, ये भी कहाँ पे जगह है, ये ये हिमाचल के रास्ते में जाते हुए एक जगह का नाम पड़ता है सोहल, ठीक है। थिरोट ये वहाँ पर उसको मिलती है। मारूसुदर और तावी रिवर के बारे में मैं अभी आपको नीचे बताऊंगा। तो गाइज ये है हमारे पास मारूसुदर रिवर, ये कहाँ से निकलती है गाइज? ये भी लाहुल वैली से ही निकलती है, ठीक है। उसके बाद ये इसकी जो शुरुआत होती है वो भी दो, दो स्ट्रीम से होती है, दो झरने हैं वहाँ पे, बाटकोट एंड गुम्बर, ठीक है, बटकोट एंड गुम्बर, ये कहाँ पे इसके साथ मर्ज हो जाती हैं और ये बनाती हैं वहाँ पे वाड़वन रिवर, ठीक है, वाड़वन रिवर वहाँ पे ये बनाती हैं। अगर हम जो वाड़वन रिवर का लोअर एरिया अगर हम देखें उसे हम कहते हैं मारूसुदर, ठीक है, क्या कहते हैं? मारूसुदर। मारूसुदर जो है ऑलमोस्ट ये कहाँ से बहती है? नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन की तरफ ये गाइस ये फ्लो करती है, ठीक है। इसका जो कैचमेंट अगर हम देखें तो वो किसकी किसकी शेप की तरह है, जो फैन शेप होता है, तो फैन की शेप की तरह इसका जो हमें कैचमेंट एरिया देख, देखने को मिलता है, ठीक है। अपर पार्ट जो है इसका वो वहाँ पे उसके ऊपर ग्लेशियर है, ठीक है। तो और वहाँ पे परमानेंटली एक स्नो लाइन बनी रहती है, ठीक है, जो जनरली मतलब कितने मीटर की है, सैंतालीस सौ मीटर की वो हमें देखने को मिलती है। तो गाइस फिर है हमारे पास तवी रिवर, जम्मू की शान, ठीक है। ये तवी जो है ये कैलाश कुंड ग्लेशियर जो है कहाँ पे, भदरवा, ठीक है, डोडा भदरवा में एक कैलाश कुंड है ग्लेशियर, जहां से जम्मू के डिस्ट्रिक्ट में ये क्या करता है, ये वहाँ से ओरिजिनेट होती है। इसकी टोटल लेंथ अगर हम देखें 141 किलोमीटर की है। इसका जो कैचमेंट एरिया जो कहाँ किस किसको कवर करता है, जम्मू, उधमपुर और डोडा डिस्ट्रिक्ट के कुछ छोटे से हिस्से को ये कवर करता है, ठीक है। ये रिवर कहाँ से फ्लो करती है, चिनैनी टाउन जो उधमपुर का है, उधमपुर का चिनैनी टावर है, वहाँ से क्या करता है, जो, जो टाउन जो है वहाँ से ये फ्लो करती है और जम्मू में जाती है और उसके बाद and then join the Chenab river in Sialkot district Pakistan. तो पाकिस्तान के सियालकोट डिस्ट्रिक्ट में जाकर ये चिनाब रिवर से क्या कर लेता है, उसके साथ जुड़ जाता है। After passing through this region, in region से पास होने के बाद ये रिवर जो है पाकिस्तान में एंटर हो जाती है। चिनैनी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, जब आप जम्मू जाते हैं तो आपने चिनैनी हाइड्रो प्रोजेक्ट देखा होगा, वो भी इसी तवी रिवर के ऊपर बना हुआ है। अब देखते हैं तीसरी रिवर, तो गाइस वो है हमारे पास Ravi river. तो Ravi river के बारे में जानते हैं। तो Ravi river का जो एनिशेंट या ऋग्वैदिक नेम हम कह सकते हैं वो है गाइस इसका परुष्णी, ठीक है। ये रिवर जो है ओरिजिनेट कहाँ से होती है, हिमालय से ये ओरिजिनेट होती है। कहाँ पे, बारा भंगाल, एक रोहतांग पास है, वहाँ पे जगह का नाम है बारा भंगाल, ठीक है। वहाँ पे ये ओरिजिनेट होती है हिमाचल प्रदेश की स्टेट में। इसकी टोटल लेंथ अगर हम देखें तो 720 किलोमीटर लंबी है ये, ठीक है। ये रिवर जो है दो माउंटेन रेंजेस जो है वहाँ पे, जैसे कि पीर पंजाल एंड धौलाधार जो है इसकी साउथ में है, साउथ एंड नॉर्थ में। इसकी अगर साउथ में देखें तो हमारी पीर पंजाल रेंज आती है, और अगर, अ, Ravi river के नॉर्थ में अगर हम देखें तो धौलाधार रेंज आती है, तो उनके बीच में से होकर ये गुजरती है, ठीक है। ये जो इंडिया का नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जो है ये वाला, मतलब ऐसा रीजन, ठीक है। अगर हम यहाँ पे इंडिया को अगर हम बनाएं, ठीक है, ये जो हमारा नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जो है ये वाला इलाका जो है हमारा, ठीक है गाइस, तो जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन जो है इंडिया का, वहाँ पे, वहाँ से ये गुजरती है। उसके बाद ये साउथ वेस्ट की तरफ ये क्या करती है, अपना रुख मोड़ लेती है और जम्मू कश्मीर की बाउंड्री में आ जाती है, ठीक है। इट फ्लोज अबाउट 80 किलोमीटर। अब ये 80 किलोमीटर जो है इंडिया पाकिस्तान, जो इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर जो है वहाँ पर ये क्या करती है, फ्लो करती है। उसके बाद ये पाकिस्तान में एंटर हो जाती है। तो इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज अगर आप जानें तो क्या है, वो है गाइज हमारे पास बुधील, नायोर धोना, सियूल एंड सिआवा, ठीक है गाइज, ये है इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज। तो गाइज अब हम उझ रिवर के बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। ये रिवर जो है ये ओरिजिनेट होती है कहाँ से, जो, जो, जो हमारे पास दोमेल स्ट्रक्चर है, ठीक है, सियोज धार रेंज मिडल हिमालयाज में दोमेल स्ट्रक्चर पे, ठीक है, ये सियोज धार रेंज की दोमेल स्ट्रक्चर पे ये क्या वहाँ पे ओरिजिनेट होती है। ये रिवर जो है 65 किलोमीटर लंबी है, ठीक है, और ये सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर है किस डिस्ट्रिक्ट की, कठुआ डिस्ट्रिक्ट की, आफ्टर Ravi river, ठीक है। कठुआ में ये रवि भी कठुआ में बहती है, लेकिन जो दूसरी इंपॉर्टेंट रिवर अगर हम वहाँ की माने कठुआ डिस्ट्रिक्ट की, तो गाइज वो है हमारी ये उज रिवर, ठीक है। ये Ravi river की एक ब्रांच है, ठीक है, जो कहाँ से आती है, रामकोट, जो जम्मू की रामकोट साइड है उस साइड से ये उसकी तरफ आती है और कठुआ डिस्ट्रिक्ट में पास होके वहाँ पे प-, कठुआ डिस्ट्रिक्ट से पास होके ये पाकिस्तान की ओर चले जाती है। इसका पानी जो है इरिगेशन पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। और अगर हम इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज अगर गाइज हम देखें तो गाइज इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है नाज एंड भिन्नी नाला, ठीक है। नाज और भिन्नी नाला जो है इस जो हमारी उज रिवर है इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं। तो गाइज ये थी हमारी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ऑफ जम्मू डिवीजन। अब हम देखते हैं, सॉरी इंपॉर्टेंट रिवर्स, तो अब हम देखते हैं rivers of Kashmir region. Kashmir region की रिवर्स के बारे में जानते हैं। तो झेलम रिवर है हमारे पास, तो जो एनिशेंट नाम है गाइस झेलम का, ये आपको याद रखना है, उसका नाम है वितिस्ता, ठीक है। ये मेन वाटरवे जो है हमारा कश्मीर वैली का, जहाँ पे इसको व्यात कहते हैं, क्या कहते हैं, व्यात कहते हैं, ठीक है। ये रिवर जो है वेरीनाग स्प्रिंग है, ठीक है, एक हम जिसको चश्मा कहते हैं, वेरीनाग स्प्रिंग से ये निकलता है, ठीक है। 80 किलोमीटर जो श्रीनगर की अगर हम देखें, श्रीनगर के south east, south east Srinagar district के साउथ ईस्ट के, अ, देखें तो श्रीनगर से ऐसे 80 किलोमीटर दूर मान लीजिए, श्रीनगर से 80 किलोमीटर दूर वेरीनाग स्प्रिंग है जहां से ये निकलता है, ठीक है। टोटल लेंथ अगर इस रिवर की अगर हम देखें तो वो 725 किलोमीटर है। तो कितनी लेंथ को ये कवर करता है, तो गाइस 177 किलोमीटर जो है लेंथ ये कवर करता है हमारे कश्मीर की वैली में। तो श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में देखें तो बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज इसको, इसको क्या करती हैं, ज्वाइन करती हैं और इट बिकम्स नेविगेबल। तो गाइस खानाबल से लेकर वुलर लेक यानी कि जो ला-, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक जिसे कहा जाता है, तो वहाँ से हमें ये देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बाद झेलम रिवर को हम श्रीनगर की लाइफ लाइन भी कहते हैं, क्योंकि इसके ऊपर ना बहुत ज़्यादा श्रीनगर इसके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। और ये सिटी को दो हिस्सों में, श्रीनगर की सिटी को दो हिस्सों में बाइफर्केट कर देती है, दो पार्ट में बाइफर्केट कर देती है। ये रिवर जो है बारामूला डिस्ट्रिक्ट से बहती है, ठीक है, and across the Jammu region, और जम्मू रीजन में बहती है, and it leaves for Pakistan, और ये पाकिस्तान में चली जाती है और हमारे Indus रिवर जो है उसकी एक, अ, जो है ट्रिब्यूटरी बन जाती है। श्रीनगर, बाला, बारामूला और अनंतनाग सिटी जो है वो इसकी झेलम रिवर की दोनों साइड पे सिचुएटेड है, ऑन द बोथ साइड, क्योंकि बीच में से उसको काट कर लेती है, बाइफर्केट कर लेती है। तो बहुत सारे हाइड्रो प्रोजेक्ट भी इसके ऊपर बनाए गए हैं, ठीक है, इस रिवर के ऊपर, जैसे Ganderbal, lower Jhelum, upper Sindh, Uri one etcetera, ये सब इसके ऊपर बनाए गए हैं। और इसकी अगर देखें तो टोटल 24 इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हम यहाँ पर जानते हैं। तो गाइस इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी जो है आपके सामने यहाँ पर है, अ, सिंध, पोरू, विशो, रामबायरा, फोड़ू एटसेट्रा, ठीक है। ये क्या है, इसकी इंपॉर्टेंट कुछ ट्रिब्यूटरीज है, आप इसको याद रखिएगा। तो दूसरी रिवर है गाइस हमारे पास लिडर रिवर। तो लिडर रिवर जो है, ये रिवर जो है ओरिजिनेट होती है कहाँ से, काला होई ग्लेशियर है हमारे नॉर्थ वेस्ट हिमालयन में, तो वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है, ठीक है। और 26 किलोमीटर नॉर्थ फ्रॉम पहलगाम, पहलगाम से छ-, 26 किलोमीटर ना-, नॉर्थ में आता है ये, तो वहाँ से ये, अ, ओरिजिनेट होती है। आपको याद रखना है कि कौन से ग्लेशियर से कौन सी रिवर ओरिजिनेट होती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद ये 73 किलोमीटर लेंथ जो है कश्मीर वैली में अपना कवर करती है। और सेकंड मेजर ट्रिब्यूटरी अगर हम झेलम की माने तो लिडर रिवर है, ठीक है। और it meets it in the north of Anantnag town. Anantnag town जब, जब अनंतनाग के टाउन में ये रिवर पहुंचती है झेलम, तो वहां पर जाके इसको मिल जाती है, ये, ये लिडर रिवर झेलम से मिल जाती है। तो पहलगाम जो है लिडर वैली के सेंटर में सिचुएटेड है, ठीक है। इसकी दो मेन ट्रिब्यूटरीज हैं, एक का नाम है लिडर ईस्ट, दूसरी का नाम है लिडर वेस्ट। तो गाइज ये थी दो इंपॉर्टेंट रिवर्स कश्मीर डिवीजन की। तो गाइज इसी के साथ ही अभी हम यहाँ पर अपना लेक्चर ख़त्म करते हैं। तो इसका अगला पार्ट जो होगा उसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट लेक्स जो होंगी जम्मू एंड कश्मीर की वो बताऊंगा, ठीक है। जम्मू डिवीजन के अलग से बताऊंगा, कश्मीर डिवीजन के अलग से बताऊंगा। तो guys this is the end of our video. Thank you, God bless you all. तो मिलते हैं अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।